Hello friends, study with Mayank के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 2 सितंबर 2020। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रही न्यूरोसाइंस स्टार्टअप न्यूरोलिंक कौन से अरबपति व्यवसायी का स्टार्टअप है जो दिमागी बीमारी के इलाज के प्रति शोध कर रही है? Option A Mark Zuckerberg, option B Jeff Bezos, option C Steve Jobs, option D Elon Musk. देखिए, अरबपति व्यवसायी एलन मस्क की न्यूरोसाइंस स्टार्टअप न्यूरालिंक पिछले कई सालों से इंसानी दिमाग को पढ़ने की कोशिश कर रही है। कंपनी ने मीडिया को ऐसा सुअर दिखाया जिसमें दिमाग के दो महीने से एक सिक्के के आकार का कंप्यूटर चिप लगी थी। ये इंसानों में होने वाली दिमागी बीमारी के इलाज की दिशा में एक शुरुआती कदम है। इसके माध्यम से मस्क इंसानों में होने वाली कुछ दिमागी बीमारियों के इलाज को लेकर एक तरह का ट्रायल कर रहे हैं। टेस्ला इंडस्ट्री और स्पेस एक्स के सीईओ मस्क ने 2016 में सैन फ्रांसिस्को में न्यूरोलिंक की स्थापना की थी। कंपनी के कंपनी का उद्देश्य इंसानों के दिमाग में एक तरह का वायरलेस कंप्यूटर स्थापित करना है जो इंसान को अल्जाइमर, डिमेंशिया और रीढ़ की हड्डी की चोटों जैसी बीमारियों से लड़ने में और उन्हें ठीक करने में मदद करेगा। वेबकास्ट के दौरान मस्क ने थ्री लिटिल पिग डेमो के तहत एक ऐसे सुअर गेडर्स को पेश किया जिसके दिमाग में चिप लगी हुई थी। यह चिप उसके मुंह को नियंत्रित करती थी। प्रयोग के दौरान सुअर को खाना दिया गया और इस दौरान उसकी दिमागी हालत को पहली बार लाइव देखा गया। मस्क ने कहा कि जो चिप सुअर के सुअर में लगाई गई थी उसका व्यास 23 मिलीमीटर है। इसे छोटे तारों के माध्यम से खोपड़ी में फिट किया जा सकता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी एलन मस्क। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्राकृतिक संसाधनों के दोहन के प्रति लोगों को जागरूक कराने करने के लिए अर्थ ओवरशूट 2020 इस साल किस तारीख को मनाया गया? ऑप्शन ए 22 अगस्त, ऑप्शन बी 20 जुलाई, ऑप्शन सी 25 जून, ऑप्शन डी 29 अगस्त। देखिए, 22 अगस्त वो दिन था जब दुनिया पृथ्वी के प्राकृतिक संसाधनों के दोहन की वह सीमा वह समय सीमा लांघ गई, जिसके बाद अब 2020 के बाकी दिनों में और महीनों में उधारी पर जीने का समय शुरू हो गया है। दूसरे शब्दों में, इस दिन तक हम पृथ्वी वासियों ने अपने जीने रहने के लिए प्रकृति से मिलने वाले वे सारे आवश्यक संसाधन सवा तीन महीने पहले ही खपा दिए, जिन्हें पुनः पैदा करना करने के लिए पृथ्वी को पूरे एक वर्ष चाहिए। गनीमत हो रही है कि कोरोना वायरस के विश्वव्यापी प्रकोप ने आर्थिक औद्योगिक गतिविधियों को जिस तरह और जितने लंबे समय तक ठप किया ठप रखा, उसकी कृपा से उधारी पर जीने का यह ऋण काल इस वर्ष पूर्वानुमान से करीब साढ़े तीन महीने देर से शुरू हुआ है।
कोरोना का प्रकोप यदि नहीं होता तो मूल गणना के अनुसार अंग्रेजी में अर्थ ओवरशूट डे या इकोलॉजिकल डेट डे कहलाने वाला यह दिन, जिसे हम हिंदी में प्राकृतिक संसाधन सीमालंघन दिवस कह सकते हैं, तीन मई को पड़ता। पिछले वर्ष यानी 2019 में यह 29 जुलाई को पड़ा था। अर्थ ओवरशूट डे किसी वर्ष का वो दिन जिस दिन मानव जाति पृथ्वी पर की उन सभी प्राकृतिक संसाधनों को खपा चुकी होगी जिन्हें हमारी पृथ्वी पूरे एक साल का समय लेकर ही पुनः पैदा कर पाएगी। यह अवधारणा मूल रूप से ब्रिटेन के न्यू इकोनॉमिक फाउंडेशन कहलाने वाले एक थिंक टैंक के एंड्रयू सिमंस की देन है। इस अवधारणा के नियमों के आधार पर ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क नाम की एक संस्था हर वर्ष विश्व भर में उन प्राकृतिक संसाधनों व सेवाओं की मांग और पूर्ति का आकलन करती है जो मनुष्य जाति को चाहिए। विगत 25 वर्षों से यही देखने में आ रहा है कि हमारी जरूरतों में लगने वाले विश्व के पुनरुत्थान पुनरुत्थानवादी साधन साधन स्रोत बढ़ती हुई गति के साथ वर्ष के अंत से कहीं पहले ही खप जा रहे हैं। उदाहरण के लिए 1993 में खपत की सीमा को पार करने वाला यह सीमालंघन दिवस 21 अक्टूबर था, जो 2002-3 में 22 22 सितंबर और 2019 में 29 जुलाई हो गया। इस दिन के बाद हर साल बीतने तक वे काफी बाकी के सारे महीने उधार पर जीने के समान थे। मांग और पूर्ति के रूप में धरती से मिलने वाली खाने, पीने और रहने सहने के लिए आवश्यक वस्तुओं के अलावा वनों, विभिन्न आवश्यकताओं के जमीनों, जल स्रोतों, समुद्री संसाधनों, खनिज पदार्थों, कूड़े, कचरे और पर्यावरण प्रदूषक गैसों के प्रभावों को भी इस गणना में शामिल किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 22 अगस्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में धार्मिक ग्रंथ जलाने पर कौन से नॉर्डिक देश में हिंसा भड़क उठी है? Option A Finland, option B Sweden, option C Ireland, option D Norway. देखिए, स्वीडन के माल्मो शहर में दक्षिणपंथियों द्वारा इस्लाम विरोधी नारेबाजी करने और पवित्र ग्रंथ को जलाने के बाद दंगे भड़क उठे। करीब 300 लोगों ने इस दौरान आगजनी और पुलिस पर पथराव किया। पुलिस ने तीन लोगों को घृणा फैलाने के आरोप में गिरफ्तार भी किया। मुस्लिम मुस्लिमों के खिलाफ जुड़े प्रदर्शनकारी डेनमार्क के दक्षिणपंथी नेता रेम्स रेसमेस की गिरफ्तारी का विरोध कर रहे थे, जिन्हें माल्मो में बैठक करने से पहले सीमा पर रोक लिया गया। वो देश में घुसपैठियों की बढ़ती संख्या का विरोध करते रहे हैं। इस बीच रात को दक्षिणपंथियों के विरोध से इस्लामी समूहों की आगजनी करने लगे और हालात बेकाबू हो गए। देखिए, स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप में उत्तरी यूरोप में आने वाले देशों को स्कैंडिनेवियाई देश कहते हैं। इसमें नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क आते हैं। इनके अलावा फिनलैंड, आइसलैंड और फेरो द्वीप समूहों के संग ये नॉर्डिक देश कहलाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी स्वीडन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में कांच की प्लेट पर श्री रामचरितमानस लिखकर इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराने वाला भारतीय कौन है? Option A Bhavesh Patel, option B Kalyan Sharma, option C Ajay Mittal, option D Kishan Prakash. देखिए, हापुड़ जिले के वरिष्ठ शिक्षक अजय मित्तल ने श्री रामचरितमानस को एक छोटी कांच की प्लेट पर सुइयों की मदद से लिखा है। उनकी इस प्रतिमा को हाल ही में इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। अजय मित्तल शांति स्वरूप कृषि इंटर कॉलेज में भौतिकी विज्ञान के प्रवक्ता है।
अजय पिछले पांच साल से कांच की प्लेट पर श्री रामचरितमानस लिख रहे थे। लॉकडाउन में अधिक समय मिला तो उसका सदुपयोग किया। लॉकडाउन में 27 मार्च से लगातार लिखना शुरू किया तो 17 अप्रैल तक कार्य को पूरा कर पाए। इस दौरान उन्होंने गोस्वामी तुलसीदास विरचित विरचित रामचरितमानस को बारह हजार पाँच सौ पचासी लाइनों को में लिखा। इसे लिखने में लगभग 500 घंटों का समय लगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अजय मित्तल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में चर्चा में रही डेडिकेटिव फ्रंट कॉरिडोर परियोजना का संबंध किससे है? ऑप्शन ए सड़क निर्माण, ऑप्शन बी बंदरगाह, ऑप्शन सी रेल लाइन विस्तार, ऑप्शन डी हवाई पत्तन विस्तार। देखिए, डेडिकेटिव फ्रंट कॉरिडोर की बाधाएं दूर करने के लिए रेल मंत्री पीयूष गोयल ने नौ राज्यों के मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर इस परियोजना में काम आ रहे गतिरोध दूर करने को कहा है। रेल मंत्री ने अपने पत्र में यह भी कहा है कि इक्यासी हजार करोड़ रुपए की इस परियोजना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीधे नजर रखे हुए हैं। इस विषय में प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से चिंता जताए जाने के बाद गोयल ने गुजरात, उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, बंगाल, हरियाणा, राजस्थान, महाराष्ट्र और झारखंड के मुख्यमंत्री को लिखे पत्र में कहा कि किस तरह विभिन्न मुद्दों के कारण प्रोजेक्ट का समय में पूरा होना कठिन हो रहा है। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन वी के यादव के अनुसार देश में अभी दो dedicative dedicative front dedicated freight corridor पर काम चल रहा है। पश्चिमी कॉरिडोर उत्तर प्रदेश से मुंबई और पूर्वी कॉरिडोर पंजाब से लुधियाना से बंगाल के दानकुनी तक बनना है। इन्हें दिसंबर दिसंबर 2021 तक बन जाना था, लेकिन कोरोना के कारण समय सीमा छह माह बढ़कर अब जून 2022 कर दी गई है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी रेल लाइन विस्तार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह द्वीप समूह की अधिसूचित जनजातियों में कौन सी जनजाति के लोग कोरोना संक्रमण पाए गए हैं? Option A great Andamanese, option B Jarawa, option C Sentinelese Onge, option D Shompen. देखिए, जनजाति मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि उनका मंत्रालय अंडमान निकोबार द्वीप समूह प्रशासन में लगातार संपर्क में है, जहां दुर्लभ ग्रेट अंडमानी जनजाति समूह के 10 सदस्यों को कोरोना से संक्रमित पाया गया है। मुंडा ने ट्वीट किया, अंडमान और निकोबार प्रशासन जनजाति समूह की सुरक्षा को लेकर सतर्क है। एकीकृत जनजाति विकास प्राधिकरण के जरिए कमजोर जनजाति समूह पर खास नजर रखी जा रही है। इन जनजाति समूहों को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए एहतियात उपाय किए जा रहे हैं। मुंडा ने एक अन्य ट्वीट में कहा कि उनके मंत्रालय के अधिकारी पोर्ट ब्लेयर में स्थानीय प्रशासन में से लगातार संपर्क में बने हुए हैं। द्वीप समूह में रहने वाले स्वदेशी जनजाति समूह के कल्याण के लिए काम किया जा रहा है। बता दें कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्ट्रेट टापू पर रहने वाले दुर्लभ ग्रेट अंडमानी जनजाति समूह में कुल सदस्यों की संख्या मात्र 59 है। इन्हीं में से 10 सदस्यों को कोरोना से संक्रमित पाया गया है। इनमें से पहले 6 सदस्यों को संक्रमित पाया गया था जो काम के लिए पोर्ट ब्लेयर आए थे। इनके बाद स्वास्थ्य विभाग की एक टीम समूह के अन्य सदस्यों की जांच के लिए टापू पर गई थी। 37 नमूनों की जांच की गई, जिसमें से और 4 लोग संक्रमित मिले थे। अधिकारियों के मुताबिक इसमें से 3 पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं, जबकि शेष को अस्पताल या उनके घरों में ही क्वारंटाइन किया गया है।
संक्रमित पाए गए सदस्यों के परिजनों को वापस उनके द्वीप पर भेज दिया गया है। सभी लोगों की हालात ठीक है। अभी तक अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कुल तीन हजार पचास संक्रमित पाए गए हैं। उनमें से दो हजार चार सौ चौवालीस संक्रमित ठीक हो चुके हैं। अभी तक वहां बयालीस लोगों की कोरोना से मौत हो चुकी है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में छह अधिसूचित जनजातियां हैं। छह अधिसूचित जनजातियां हैं। निकोबारीज को छोड़कर शेष पांच जनजाति अर्थात ग्रेट अंडमानीज, जरावा, सेंटिनलीज, ओंगे और सोम्पेन को विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूहों के रूप में देखा जाता है। इनमें ग्रेट अंडमानीज दस छोटी छोटी जनजातियों को मिलाकर बनी है। पीवीटीजी में आने वाली जनजातियों की संख्या लगातार कम हो रही है। इनमें साक्षरता दर बहुत कम है, आर्थिक रूप से बहुत पिछड़े हैं और तकनीकी से भी बहुत अछूते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए ग्रेट अंडमानीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में भारत सरकार के कौन से विभाग द्वारा जुलाई 2020 के लिए आठ कोर उद्योग का सूचकांक जारी किया गया है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय लघु उद्योग लिमिटेड निगम लिमिटेड, ऑप्शन बी राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद, ऑप्शन सी उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग, ऑप्शन डी सूक्ष्म लघु एवं मध्यम मध्यम उद्योग प्रौद्योगिकी विकास केंद्र। देखिए, हाल ही में उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के आर्थिक सलाहकार कार्यालय ने जुलाई 2020 के लिए आठ कोर उद्योगों की सूचकांक जारी की है। देश में इन आठ सबसे प्रमुख उद्योगों में उत्पादन में जुलाई में 9.6 परसेंट परसेंट की गिरावट दर्ज की गई है। बात करें कोर उद्योग के बारे में तो अर्थव्यवस्था के बुनियादी क्षेत्र में उन उद्योगों को रखा जाता है जो देश की अर्थव्यवस्था रीढ़ होते हैं और इनकी विकास दर में कमी या बढ़ोतरी बताती है कि किसी देश की अर्थव्यवस्था की बुनियादी बुनियाद की हालत कैसी है। अर्थव्यवस्था के बुनियादी क्षेत्र में अधिकतर ऐसे उद्योगों को शामिल किया जाता है जिनकी स्थापना से अन्य उद्योगों की स्थापना का आधार बनती है। ज्यादातर देशों में विशेष उद्योग स्थापित हैं जो अन्य सभी उद्योगों की रीढ़ माने जाते हैं तथा कोर उद्योग होने के योग्य प्रतीत होते हैं। आठ प्रमुख उद्योगों में कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट और बिजली शामिल है। कोर उद्योगों में सूचकांक से संबंधित तथ्यों की बात करें तो जुलाई में मुख्य रूप से स्टील, रिफाइनरी उत्पाद और सीमेंट सेक्टर में गिरावट के कारण कोर सेक्टर में गिरावट आई है। जुलाई में फर्टिलाइजर को छोड़कर बाकी सभी सात सेक्टरों के उत्पादन में गिरावट दर्ज की गई है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में भारत के कौन से संस्थान के वैज्ञानिकों ने क्वांटम अवस्था के आकलन के लिए एक नए तरीके का पता लगाया है जो महत्वपूर्ण क्वांटम कार्यविधि को सरल बना सकता है? ऑप्शन ए भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, option B Raman research institute, option C Saha नाभिकीय भौतिकी संस्थान, ऑप्शन डी राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी प्रयोगशाला।
देखिए, रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने क्वांटम अवस्था के आकलन के लिए एक नए तरीका का पता लगाया है जो महत्वपूर्ण क्वांटम कार्य पद्धति विधि को सरल बना सकता है। बात करें क्वांटम प्रौद्योगिकी तो प्रौद्योगिकी की तो क्वांटम ब्रह्मांड के मूल कणों का अध्ययन करता है जो अणु से भी छोटे हैं, लेकिन ये अति सूक्ष्म कण अजीब तरीके से व्यवहार करते हैं जिन्हें एडवांस गणित से ही समझा जा सकता है। क्वांटम टेक्नोलॉजी फिजिक्स और इंजीनियरिंग का एक उभरता हुआ क्षेत्र है जो क्वांटम फिजिक्स के सिद्धांतों पर निर्भर है। व्यवहारिक अनुप्रयोगों के बारे में बात करें तो quantum computing, quantum sensor, quantum cryptography, quantum simulation, quantum metrology और क्वांटम इमेजिंग, क्वांटम यांत्रिकी, विशेष रूप से quantum entanglement, quantum super speciality और क्वांटम क्वांटम टनलिंग के गुणों पर आधारित है। बात करें रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के बारे में तो रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग भारत सरकार के एक स्वायत्त संस्थान है। यह प्रसिद्ध आधारभूत वैज्ञानिक अनुसंधान संस्थान बेंगलुरु में स्थित है। इसकी स्थापना 1948 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भारतीय वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन द्वारा निजी संस्थान के रूप में की गई थी। भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने से निधि प्राप्त करने हेतु सन 1972 में आरआरआई को सहायता प्राप्त स्वायत्त अनुसंधान के रूप में पुनर्गठित किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा option B Raman research institute. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में सीनियर सेक्टर की सीआरपीएफ के आईजी बनने वाली पहली महिला आईपीएस ऑफिसर कौन है? Option A Archana Ramasundaram, option B Meera वोर Vorvankar, option C Vimla Mehra, option D Charu Sinha. देखिए, सीआरपीएफ ने 1996 बैच की तेलंगाना कैडर की आईपीएस अधिकारी चारू सिन्हा को श्रीनगर सेक्टर का इंस्पेक्टर जनरल यानी आईजी बनाया है। यह पद संभालने वाली चारू पहली महिला आईपीएस अधिकारी है। गौरतलब है कि सीआरपीएफ के श्रीनगर सेक्टर में केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के तीन जिले बडगाम, गांदेरबल, श्रीनगर और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख भी आता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी चारू सिन्हा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में निधन हुए भारत के पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी का जन्म कौन से स्थान पर हुआ था? Option A Birbhum, option B Kolkata, option C Bardhaman, option D Malda. देखिए, पांच दशक की दलीय राजनीति के बाद राष्ट्रपति के रूप में देश को नई दिशा देने वाले भारत रत्न प्रणब मुखर्जी को सोमवार को दिल्ली के सैन्य अस्पताल में निधन हो गया। प्रणब दा की विशाल शख्सियत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जुलाई 2012 में राष्ट्रपति पद पर आसीन होने से पहले वो रक्षा और वित्त जैसे अहम मंत्रालय संभाल चुके हैं। उन्हें 10 अगस्त को दोपहर दिल्ली कैंट स्थित आरआर यानी रिसर्च एंड रेफरल अस्पताल में भर्ती किया गया था। उनके मस्तिष्क में खून का थक्का जम गया था जिसको सर्जरी हुई थी। उसी दिन पांच जांच में उनके कोरोना संक्रमित होने का भी पता चला था। ऑपरेशन के बाद भी उनकी सेहत में सुधार नहीं हुआ।
उन्हें वेंटिलेटर सपोर्ट देना पड़ा था और सोमवार को साढ़े चार बजे उन्हें अंतिम सांस ली। राष्ट्रीय राजनीति में पांच दशक तक अपनी क्षमता का लोहा मनवाने वाले प्रणब मुखर्जी भारत के तेरहवें तेरहवें राष्ट्रपति थे। विलक्षण सियासी प्रतिभा व गुणों के कारण उन्हें चाणक्य, संकट मोचक जैसे कई विशेषण दिए विशेषण दिए जा गए थे। 2019 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। प्रणब के निधन पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, पीएम नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी समेत कई अन्य नेताओं ने शोक व्यक्त किए। जून 2018 में देश के पहले पूर्व राष्ट्रपति बने जिन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यक्रम को संबोधित किया था। वीरभूमि दो देशों को राष्ट्रपति देने वाला जिला बना है। प्रणब से पहले इस जिले में बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल सत्तार का जन्म हुआ था। बाद में वो ढाका यानी बांग्लादेश चले गए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए वीरभूमि। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day.